हेलो भाई Piyushgargk तो सामने आप देख रहे हैं भाई किया का ब्लैक प्रोडक्ट। और सबसे पहले भाई welcome back to our another video. तो भाई ये किया की सोनेट है और इसके बारे में आज हम बात करेंगे, फुल रिव्यू देने वाले हैं गाड़ी की। तो सबसे पहले इसकी जो स्मार्ट की जो दो की ऑफर होती है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी की, दोनों की के अंदर एक ही फंक्शन आता है कि ये लॉक करने के लिए, अनलॉक करने के लिए, इंजन ऑन करने के लिए और ये आपका बूट स्पेस ओपन करने के लिए। ये ऑप्शन आपको मैं एक बार समझा देता हूँ। ये जैसे गाड़ी अभी धूप में खड़ी है, आप अपने घर से निकलने वाले हैं, गाड़ी की इस बटन को होल्ड करिए, गाड़ी हो जाएगी स्टार्ट, एसी हो जाएगा ऑन और गाड़ी हो जाएगी अंदर से चिल्ड। आप अंदर से जाके कैबिन को बैठिए और ठंडा ठंडा महसूस करिए। तो भाई बात करें किया की, ये सामने आपकी आ जाती है बैजिंग किया की। फ्रंट लुक जो है ऐसे निकल कर आती है सोनेट की। अब इसके प्राइस की बात करते हैं तो तेरह लाख पाँच हज़ार रुपये आपको एक्स शोरूम प्राइस पड़ता है। ये H T X diesel variant है ऑटोमेटिक के अंदर। अभी इसके अंदर भाई जो ग्रिल है वो यहाँ पर कुछ एल्युमिनियम ग्रिल दे दी जाती है, क्रोम नहीं है, एल्युमिनियम ग्रिल दे दी जाती है कुछ इस तरीके की। और यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिशिंग की एक ग्रिल दे दी जाती है। यहाँ पर भाई कोई कैमरे की प्लेसमेंट नहीं है, पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ बम्पर दे दिया जाता है। नीचे साटन फिनिश के साथ ये कुछ पेंटेड बम्पर नीचे वाला ये ऐसा कुछ इस तरीके का, और नीचे फॉग लैम्प की हाउसिंग एलईडी फॉग लैम्प मिल जाते हैं एल्युमिनियम के साथ। और यहाँ पर भाई डीआरएल्स देख लीजिए, वाइट वाली डीआरएल्स मिल जाती हैं। और ये हेडलाइट जो ट्रायंगुलर हेडलाइट है ना, ये भी सारी एलईडी बेस्ड हैं। और यहाँ पर बात करें गाड़ी की साइड प्रोफाइल की, यहाँ पर गाड़ी के जो व्हील है ना वो अपोलो का व्हील मिल जाता है, जो डायमंड कट अलॉय व्हील के साथ, जो कि भाई बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लगता है इस गाड़ी के ऊपर, मतलब जस्ता है। ये 16 इंच का व्हील मिलता है जो कि 215 60 आर सोलह, सोलह इंच का व्हील आपको मिल जाता है किया के अंदर, सोनेट के अंदर अपोलो की, अपोलो टायर। ऑटोमेटिक गाड़ी है, जैसे कि मैंने बताया ऑटोमेटिक की बैजिंग यहाँ पर मिल जाती है। ओ आर वी एम्स आपको बॉडी कलर्ड मिलते हैं, यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर मिलता है, वो भी डी आर एल वाला टर्न इंडिकेटर मिलता है। और यहाँ बात करिए, देखिए यहाँ पर आपको ये आउटडोर के लिए हैंडल मिल जाता है, अनलॉक करने के लिए रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है कीलेस एंट्री के साथ। और भाई यहाँ पर ये जो क्रोम वाले जो पार्ट है ना, ये बहुत अच्छा जच रहा है इस गाड़ी के ऊपर। अभी इसकी लुक देख लीजिए, आपको कितनी बेहतरीन लग रही है भाई। इसका ए पिलर और बी पिलर मतलब दोनों ही ना ग्लॉसी ब्लैक के साथ हैं। इसके अंदर जो है ना ये, ये जो कर्टेन आते हैं ना, ब्लैक कर्टेन इसके अंदर देख लीजिए, बहुत अच्छा लग रहा है भाई धूप से बचने के लिए। ऊपर भाई रूफ पर एक ग्रिल दे दी जाती है, ये कोई एक्सेसरीज का पार्ट नहीं है, ये कंपनी की तरफ से ही आपको मिलने वाला है रूफ ग्रिल। अभी पीछे से कुछ भाई ऐसी लुक निकल कर आती है अपनी Kia sonet की। और पीछे वाली जो, जो कैमरा है ना, रियर, रियर कैमरा आपको यहाँ पर मिल जाता है। ये पूरी एलईडी स्ट्रिप टेल लैम्प जिसको हम बोलते हैं, वन प्ले एक ही पैनल पे ये पूरी जलती है और ये भी एलईडी बेस्ड हैं। ये जब आपकी ब्रेक जब पुश होंगी ना, ये जल जाएँगी सारी और ये हेलोजन बेस्ड आपको रिवर्स लैंप मिल जाता है, यहाँ पर टर्न इंडिकेटर मिल जाता है, नीचे एक रिफ्लेक्टर मिल जाता है दोनों ही साइड। भाई रिवर्स पार्किंग सेंसर्स की बात करें तो दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। नीचे कुछ इस तरीके के बम्पर आता है, ये देख लीजिए। और साइड प्रोफाइल मैंने आपको दिखाई दिया। बात करते हैं फ्यूल टैंक की। भाई 35 लीटर का आपको डीजल फ्यूल टैंक मिलता है इसके अंदर। और अभी गाड़ी के अंदर चलने वाले हैं मतलब इस तरीके की इसकी लुक आर्च आती है। पीछे से देख लीजिए गाड़ी कैसी लग रही है, ब्लैक ग्लाइडिंग के साथ। मतलब सारी ग्लाइडिंग आपको ब्लैक ही मिलेंगी। ये देख लीजिए, इसकी भी ब्लैक है, ये वाइट कलर है। ब्लैक ग्लाइडिंग मिलेंगी और डायमंड कट ऑल व्हील क्या बेहतरीन लग रहे हैं। बीच में किया का लोगो मतलब बहुत ही ज़्यादा शानदार लगता है Kia sonet का। और भाई इस प्राइस रेंज में एस यू वी लेना बिल्कुल फ्यूचरिस्टिक के साथ बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, क्योंकि पीछे आपको डी फोगर मिलता है, वाइपर नहीं मिलता, हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिलता है, शार्क फिन एंटीना आपको ऊपर मिल जाता है। चलिए गाड़ी के अंदर चलते हैं, अब गाड़ी के अंदर चल के बात करते हैं गाड़ी के बारे में कि क्या क्या ये गाड़ी मिल जाती है। मेरे पास आते ही ओ आर हो गया अपने आप ऑन। गाड़ी को मैं कर लेता हूँ अनलॉक। ये देख लीजिए गाड़ी अनलॉक हो चुकी है। अंदर जाते ही मैंने डोर पैनल को ओपन करा और यहाँ पर मेरे को सबसे पहले ट्विटर दिखाया एक छोटा सा। यहाँ पर ही कुछ ऐसा हार्ड प्लास्टिक के साथ और सॉफ्ट लेदर फिनिशिंग के साथ चारों ही पावर विंडो लॉक अनलॉक करने का ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ से अपने ओ को ऑटोमेटिकली फोल्ड अनफोल्ड कर सकते हैं इधर साइड से। यहाँ से आप अपने ओ को सेट कर सकते हैं। इधर साइड से भी आप राइट या लेफ्ट कौन सा ओ को फोल्ड करना है, सेट करना है। यहाँ पर एक छोटा सा स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर बोतल होल्डर का एक छोटा सा स्पेस दे दिया जाता है, जो कि और इसको बढ़ा सकते थे। यहाँ पर स्पीकर की प्लेसमेंट मिलती है कुछ इस तरीके का, ये देख लीजिए। यहाँ पर कोल्ड टायर इन्फ्लेमेशन प्रेशर यहाँ आपको लिखा हुआ है। इधर देख लीजिए आपको height adjustable six way height adjustable आपको मिल जाता है रिक्लाइनर के साथ, वो भी मैनुअली आप एडजस्ट कर सकते हैं। फ्यूल टैंक ओपन करने के लिए यहाँ से ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको भाई अपना हुड ओपन करने के लिए, बूट ओपन करने के लिए यहाँ से ऑप्शन मिल जाता है। फ्यूज़ बॉक्स है ये, इसका भाई ये पार्ट यहाँ पर रखा है, ये लगेगा अभी। और ये देख लीजिए इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है ट्रैक्शन कंट्रोल के लिए यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। आप चलते हैं गाड़ी के अंदर बैठ के बात करते हैं भाई गाड़ी कैसी मेरे को लगती है। किया का भाई ये स्टेयरिंग है ना, डायमंड कट के साथ, डी कट के साथ ये स्टेयरिंग मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। इसके भाई बीच में सोनेट भी लिख रहा है, ये देख ले क्या प्रीमियम लुक आ रही है भाई किया के अंदर बैठ करना। मैं लग नहीं रहा कि मैं किसी तेरह लाख की गाड़ी के अंदर बैठा हूँ भाई, मजा आ रहा, फीलिंग आ रही है। अभी मैं लाइव इस गाड़ी के अंदर बैठा हूँ, आप देख लीजिए कितनी ज़्यादा बेहतरीन ये लग रही है भाई। इसके मतलब ये जो वेंटिलेटेड सीट्स है ना, sorry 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 it's not a ventilated seats, मतलब ये सीट कवर इसके ऊपर है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लुक निकल कर आती है ऑटोमेटिक के साथ। यहाँ पर आपको दो बाई दो चार्जिंग सॉकेट मिलती हैं, यहाँ पर अपना फ़ोन रख सकते हैं और इधर आपको हैंड ब्रेक मिलती है मैनुअली, दो कप होल्डर इधर मिल जाते हैं, आर्मरेस्टर के अंदर इतना स्पेस मिल जाता है। इसको कर लेते हैं बंद। यहाँ पर भाई नाइन इंचेस की सेवन नाइन इंचेस की इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। यहाँ पर आप अपने ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हैं, एंड्रॉयड ऑटो कर सकते हैं।
एप्पल कार प्ले ऑन कर सकते हैं, पावर पुश कर सकते हैं। क्लस्टर एरिया को देख लीजिए, डोर अभी ओपन है, ये दिखा रहा है भाई। और सनरूफ की बात करें तो कुछ इस तरीके की सनरूफ आती है। भाई छोटी सी सनरूफ एक आदमी तो अच्छा खासा निकल ही जाएगा। ये लीक नहीं करती भाई, लीक तो कोई भी नहीं करती, वो तो कहने वाली बात है। कंपनियाँ अपनी बुरी नहीं है, सारी कंपनियाँ बेस्ट हैं। और I R V M manually I R V M आपको मिल जाता है, ये देख लीजिए। सनसेट्स की बात करें, यहाँ पर टिकट होल्डर मिल जाता है। कंडक्टर साइड सनसेट्स की बात करें, आपको मिरर मिल जाता है, टिकट होल्डर नहीं मिलता है। इधर आप अपने सनरूफ को ऑन ओपन कर सकते हैं और यहाँ पे भाई अपने सनग्लासेस आप रख सकते हैं। ये देख लीजिए, ये आपको लाइट्स मिल जाती हैं दोनों हज़ार लैंप्स के लिए, आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। अभी इस गाड़ी को चलिए ऑन करके दिखाता हूँ एक बार क्लस्टर एरिया आपको कैसा लगता है, कितना ज़्यादा जचता है, एक बार क्लस्टर देख लीजिए। चलिए वीडियो को एंड तक देखिए। तो सबसे पहले भाई सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल को। तो चलिए अब हम इंजन को ऑन कर लेते हैं। यहाँ से अपने इग्निशन को ऑन करते हैं और कुछ इस तरीके का क्लस्टर आता है। अभी वन प्रेस पे इतना ही दिखाएगा, दो प्रेस करा स्मार्ट चेक लिखा गया, स्पीड भाई आप सारा ये डिजिटल है। यहाँ पर आपको सुई के साथ ना ये मैनुअली मिलता है। ये थोड़ा सा जो स्पीडोमीटर और आरपीएम मीटर है ना, ये आपको मैनुअली मिलता है। सॉरी, ये आरपीएम मीटर, फ्यूल टैंक आपको, और ये हीट भाई कितनी गाड़ी हीट हो रही है कितनी नहीं। अब यहाँ पर ये टर्न इंडिकेटर ऑन है, इसको मैं बंद कर लेता हूँ इधर साइड से। इंडिकेटर होता है, अब ये पार्क पर गाड़ी आ रही है, ये बता रहा है इसके अंदर आपको भाई टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिलने वाला है, फ्यूल इकोनॉमी दिखाने वाला है, एवरेज कितनी आ रही है, मेन मेन चीज़ें आपको सारी क्लस्टर के अंदर मिल जाएंगी। आ, कुछ माउंट कंट्रोल्स आपको यहाँ से मिल जाते हैं, लॉक फ़ोन को पिक करने के लिए या फ़ोन को काटने के लिए मोड्स मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको क्रूज मोड मिल जाता है, क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, कैंसिल करने के लिए यहाँ से ऑप्शन मिल जाता है। एयरबैग्स की बात करें तो यहाँ पर आपको दो एयरबैग मिलते हैं इस गाड़ी के अंदर। सेफ्टी फीचर्स किया के अंदर काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, A B S, E B D और ब्रेक असिस्ट भी मिल जाता है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं ट्रैक्शन के लिए। और यहाँ पर फ्रंट आपने आप डिफॉगर ऑन कर सकते हैं, rear defogger, auto climate control आपको एसी मिलता है, फ़ैन ओपन कर सकते हैं, यहाँ से फ़ैन की स्पीड बढ़ा सकते हैं, ड्राइव मोड पे गाड़ी कर सकते हैं, ट्रैक्शन यहाँ से ऑन कर सकते हैं। और ये देख लीजिए इंफोटेनमेंट सिस्टम बहुत ही ज़्यादा, मैं कह रहा हूँ सॉफ्ट टच के साथ ये आता है। और यहाँ से आप अपने वॉल्यूम को अप एंड डाउन कर सकते हैं, साउंड को बढ़ा सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा फीचरिस्टिक ये गाड़ी है। एसी वेंट्स देख लीजिए, कितने अच्छे एसी वेंट्स हैं ना, ये देख लीजिए कितने अच्छे एसी एसी वेंट्स हैं। और यहाँ पर एक छोटा सा एरिया आ जाता है, ये आपको भाई बताता है फ़ैन स्पीड, और आप अपने लो और हाई कर सकते हैं। एसी का एसी का सिस्टम आप यहाँ से मिल जाता है। छोटा स्पेस आपको यहाँ भी मिल जाता है, यहाँ पर अपने फ़ोन को भी रख सकते हैं। तो डेड पैडल भी आपको नीचे मिल जाता है। यहाँ पर आपको भाई brake and clutch and race मिल जाती है। तो इस गाड़ी के जो भाई रेन वाइजर्स हैं, जो कि वाइपर हैं, वो ऑटोमेटिक नहीं है, वो मैनुअली हैं। और चलिए गाड़ी की जो सीट्स की बात कर लेते हैं। गाड़ी की सीट्स काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल हैं। मैं भी बैठा हूँ तो काफ़ी अच्छा इसका लेग रूम और हेड रूम मेरे को ड्राइवर साइड लग रहा है और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। इसका जो भाई अंडर थाई सपोर्ट सपोर्ट है ना, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। अगर मैं कहूँगा अगर आप आ, किसी लॉन्ग ट्रैवलिंग पर जा रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको आ, अच्छा फील होने वाला। और ये जो भाई इसका जो लुक है ना, ये थोड़ी सी जो लुक आती है काफ़ी ज़्यादा अच्छी किया की बात है। यहाँ से पीछे से बैठते हैं, वही बात, बॉटल होल्डर आपको छोटा सा स्पेस मिलता है, लेदर टच का यहाँ पे काम करा गया है, आपको कर्टन्स मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको एक छोटा स्पेस मिल जाता है, पावर विंडो का बटन मिल जाता है। वन क्लिक में आपकी विंडो डाउन हो जाएगी गाइज, आगे वाली, सॉरी पीछे वाली नहीं। यहाँ पर आपको भाई मैंने पूरी सीट्स को पीछे कर लिया, अब इतना स्पेस आपको लेग रूम में बचता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पे देख लीजिए हेडरूम की बात करें तो इतना हेडरूम आपको मिल जाता है। आप पीछे भी एक लाइट्स मिल जाती है, यहाँ पर एक ये लाइट मिल जाती है। ग्रैब हैंडल्स की बात करें तो तीन ग्रैब हैंडल्स आपको मिल जाते हैं। पीछे कुछ इस तरीके के एक आर्म रेस्टर मिल जाता है सीट के अंदर, बीच में आर्म रेस्टर मिल जाता है। ये इसमें शायद कप होल्डर भी आपको मिलेगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ अभी, ये देख लीजिए। हाँ वही बात, दो कप होल्डर भी आपको यहाँ मिल चुके हैं। पीछे दो एसी वेंट मिल चुके हैं। यहाँ पर एक चार्जिंग सॉकेट मिल चुका है। चार्जिंग सॉकेट के साथ अपना फ़ोन भी आप अपना यहाँ रख सकते हैं बिल्कुल। अच्छा, और क्या मिलता है हमें यहाँ पर स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है दोनों ही डोर्स पे। पीछे बूट स्पेस बचा है, बूट स्पेस आपको दिखा देता हूँ। ये भाई आपकी पार्शियल ट्रे है। चलिए पीछे एक बार बूट स्पेस ओपन करके दिखा देता हूँ। अब भाई बूट स्पेस की बात आती है तो तीन सौ बानवे लीटर का आपको बूट स्पेस मिलता है, फिर भी एक बार शो करना ज़रूरी है। ये देख लीजिए, ये है अब इसका बूट स्पेस। और क्या भाई इसकी गद्दियाँ मिलने वाली हैं आपको, ले जाओ गाड़ी गद्दियों के साथ। बूट स्पेस ओपन करते ही आपको यहाँ पर एक लैम्प मिल जाता है छोटा सा, और को यहाँ पर अपने सामान को हैंग कर सकते हैं। भाई सारी गाड़ियाँ देती हैं, सारी कंपनियाँ देती हैं। नीचे स्पेयर व्हील की बात करें तो इसके नीचे स्पेयर व्हील है, सामान थोड़ा भर रहा है, मैं आपको अभी दिखा नहीं सकता, तो आप जिस दिन गाड़ी लेने आए खुद देख लीजिए। अच्छा, दो लाइट आपको यहाँ पर भी मिल जाती है, ये देख लीजिए, एक लाइट ये रही, एक लाइट ये रही। यहाँ पे इंसुलेटिंग पैडिंग मिल जाती है। अब इसको कर लेते हैं बूट स्पेस को बंद। तो ये अपनी Kia sonet आपको कैसी लगी गाइस? तो इसके इंजन की बात कर लेते हैं, एक बार इंजन आपको मैं दिखा देता हूँ, ऑन ओपन करके इसको हुड को ओपन करके दिखा देता हूँ। तो चलिए हुड ओपन करने के लिए हमको यहाँ से अभी भाई ओपन कर देंगे, यहाँ से हुड हो चुका है ओपन। तो ये है भाई अपनी Kia sonet का इंजन, जो कि भाई चार सिलेंडर इंजन है, डीजल इंजन है, 1.5 लीटर का डीजल इंजन है, 115 bhp के साथ 250 एनएम का टॉर्क आपको निकाल के देता है। और भाई ये चौदह सौ तिरानवे सीसी वाला इंजन है और कुछ इस तरीके का भरा भरा सा इंजन है। आपको मैं दिखा देता हूँ कि इंजन कवरेज भी यहाँ पर मिल जाता है, इंसुलेटिंग पैडिंग मिल जाती है कैबिन की नॉइस कम करने के लिए। ये सब चीज़ें किया की हैं। यहाँ पर एक हुड के अंदर आपको इंसुलेटिंग पैडिंग नहीं मिलती है। और आपको कैसी लगी भाई ये Kia sonet, भाई कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो thanks to watching my video, love you all guys.